जय सूर्यदेव भगवान की जय। सूर्यदेव के नाराज होने पर आने लगती हैं परेशानियां, तो इसे अवश्य पढ़ें, मिलेंगे फायदे। यहाँ हम सूर्यदेव के बारे में बात करने जा रहे हैं कि यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्यदेव कमजोर या अशुभ हैं तो वास्तु उपाय करने उसकी नकारात्मकता को कम किया जा सकता है। वास्तु का प्रभाव हमारे जीवन में महत्वपूर्ण होता है। वास्तु के अनुसार यदि किसी का घर या कार्यस्थल इसके सिद्धांतों के अनुपालन में ही बनाया, में नहीं बनाया गया है तो उसके जीवन में गरीबी आ सकती है, फालतू खर्चे होते हैं। इसके साथ ही अगर घर या ऑफिस वास्तु के अनुसार बना हो तो जीवन में सुख समृद्धि का वास होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तु का ग्रहों से भी संबंध होता है और किसी न किसी दिशा पर ग्रह का अधिक आधिपत्य होता है। यहाँ हम सूर्य देव के बारे में बात करने जा रहे हैं कि यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य देव कमजोर या अशुभ हैं तो वास्तु उपाय करके उसकी नकारात्मकता को कम किया जा सकता है। ज्योतिष में सूर्य देवता को ग्रह सम्राट की उपाधि प्राप्त है, क्योंकि उनका स्वभाव राजाओं जैसा है। इसलिए जो लोग सूर्य देव के प्रभाव से प्रभावित होते हैं, उनके अंदर राजसी गुण होते हैं। वह सभी भौतिक सुखों का आनंद लेता है। साथ ही वे आत्मविश्वासी और दूरदर्शी होते हैं। इसके साथ ही सूर्य देव को मान सम्मान, प्रतिष्ठा, सरकारी नौकरी और पिता का कारक माना जाता है। इसलिए ज्योतिष में सूर्य की स्थिति को जितना प्रमुख माना जाता है, वास्तु में सूर्य की दिशा दिशाओं को पालन करना उतना ही आवश्यक माना जाता है, क्योंकि सूर्य की ऊर्जा सकारात्मकता का कारक है और इसकी ऊर्जा मानव जीवन में रोशनी ला, लाती है। आइए जानते हैं सूर्य से जुड़े वास्तु उपाय। इस समय करें पूजा। शास्त्रों के अनुसार शाम चार बजे से छः बजे तक समय ब्रह्म मुहूर्त माना जाता है और इस समय सूर्यदेव घर के उत्तरी भाग में होते हैं। यह समय पूजा के लिए सर्वोत्तम है। इस समय पर आप आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कर सकते हैं। साथ ही आपको मंदिर ईशान कोण में ही बनाना चाहिए। सभी खिड़कियाँ और दरवाजे खोलें। ऐसा माना जाता है कि जिन घरों में सुबह के समय सूरज की रोशनी आती है, वहाँ रहने वाले लोग कम बीमार पड़ते हैं। इसलिए वास्तु में कहा गया है कि सुबह के समय घर के सभी दरवाजे और खिड़कियाँ खोल दें। हम इस दिशा में होना चाहिए किचन और बाथरूम। सुबह नौ बजे से दोपहर बारह बजे तक सूर्यदेव घर के दक्षिण पूर्व में होते हैं, इसलिए यह समय स्नान करने और भोजन पकाने के लिए उत्तम है। इसलिए वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में इनका स्थान दक्षिण दिशा में होना चाहिए ताकि सूरज की रोशनी यहाँ तक जा सके। इस दिशा में शयन कक्ष होना चाहिए। दोपहर बारह बजे से तीन बजे तक विश्राम का समय होता है और इस समय सूर्य देव दक्षिण दिशा में होते हैं, इसलिए शयन कक्ष इसी दिशा में होना चाहिए। साथ ही बेडरूम में गहरे रंग के पर्दे लगाने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस समय सूर्य देव से परा बैगनी किरणें निकलती हैं, इसलिए गहरे रंग के पर्दे रखने से आपकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। कमज़ोर सूर्य को मजबूत कैसे करें? सूर्य को मजबूत करने के लिए रविवार के दिन स्नान करने के बाद लाल वस्त्र पहने, साथ ही ओम है ओम है ही हो सा सूर्या सूर्याय नमः मंत्र का तीन या पाँच या बारह माला जाप जाप ले करें, इससे लाभ होगा। रविवार के दिन नमक का सेवन ना करें। दलिया, दूध, दही, घी, चीनी और गेहूं की रोटी जैसी चीज़ें खाएं। इसके अलावा यह सूर्य की स्थिति को बढ़ाता है। रविवार का व्रत करने से सूर्य शुभ फल देता है, शारीरिक कष्ट दूर होते हैं और आरोग्य की की प्राप्ति होती है। सूर्य के कमज़ोर होने पर व्यक्ति को लाल और पीले रंग के वस्त्र, गुड़, सोना, तांबा, मणिक, गेहूँ, लाल कमल, मसूर की दाल, गाय आदि का दान करना चाहिए। मणिक्य रत्न धारण करने से सूर्य की शक्ति प्रबल होती है। इसके अलावा सूर्य के ऊपर तांबा, लाल या सूर्यकांत मणि भी धारण किया जा सकता है। राधे राधे। अगर आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। राधे राधे। जय सूर्य देवता भगवान की जय।